गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स अब हम लोग देखेंगे सूफी आंतलों के संबंध से संबंध ही ते जो आए हुए कोस्चन या जो इस तरह के कोस्चन आते हैं वह वान लाइनर रूप में आपके सामय है पाला है सूफी सब्द के उत्पति के संबंध में सरवाधिक मानेता इसल्पोम अधर्थे जों के बारे में असत्ट क्या है क्ä engaged विकारधार क में क्टर पंथीं दॉझ हाए इन्हों! इसल्म को उदार सीव उदार बनाया है किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक कहा जाता है अमीर खुश्रों किसे शूफी ने खुद को अनलहक्य यानि मैं किया जिस कारणों से फांसी पर लटका दिया गया था नाम मंसूर और हज्जाज वह सूफी संद कौन था जो यह मानता था कि भगती संगीत इस्वर के निकट पहुँचने का एक मारग है नाम क्या हिनका मुझुद्दिन चिस्ति भारत में चिस्ति सिंसिले को किसने अस्थापित किया तो सेख मुईनुजिदिन चिस्ती सूफी सिलसिला या कहेंगे संपर्दाय मुल्त सम्मंदित है तो यह इसलाम से इसलामी रहस वादी आंदोलन को कहा जाता है सूफी आंदोलन भारत में किस सूफी सिलसिले को सरवाधिक लोग फिलेता मिली तो चिस्ती फिर दोसी सिलसिले के सरो पर्थम सुफी थें सर्फुद्दीन अहमद इबन मखदूम याहिया मनेरी दरासिकों ने किस सुफी सिलसिले को अपनाया था कादिरी को किस सूफी को चरार एध्यलवी यानि दिल्ली का दीपक कहा जाता है नामिन का सेख नसीर उद्धीन को किस सुल्तान से निजामुदीन अलिया ने भेट करने से इनकार कर दिया किस से जलाल उद्धीन फिरोज खिल जी से सुफी सिल्सिलों वे कौन संगीत के विरुज था तो नक्स बंदी और अरंजेव इसी से संबंध रखता था दरासीकों ने किस सीर्षक से उपनी सुदों का फार्सी में अनुवाद किया था सीरे अकबरे सुफिया कलाम जो एक परकार का भगति संगीत है विशेस्ता है कस्मीर की सुफि संद ख्वाजा मौनुद्दीन चिस्ती किसके सासन काल में राजस्थान आये थे तो प्रिस्वीराज चौहान के समय में और प्रिस्वीराज चौहान को कोन हरा दिया तो महमद गवरी परसिद सुफि सलीम चिस्ती रहते थे फ़तेपुर सिक्री में वहदत उल सूद यानि भारत के दोयत वाद जैसा सिधान्त का समर्थक सुफि जी से मुजहिद यानि धर्म सुधारक भी कहा जाता है और जिसे मुगल बादसान इस आरोप पर ग्रिफतार कर लिया कि वे पाखंडी है और यह दावा करते हैं कि अध्यातमिक छेत्रों में परसम तीन खलिफाओं से भी वे आगे हैं वो कौन था? सेख अहमद फारुक सरहिंदी मध कालीन सुफियों में सबसे धनी सुफि थे सेख बहाउद्दीन जकारिया किस सुफि को बक्तियार काप की यानि भाग्यवान रोटियों वाला कहा गया? तो यह कौन थे तो? ख्वाजा कुत बुद्दीन किसी सुफि संत को सुल्तान ए तारीकीन सन्यासियों के सुल्तान की उपाधि में लिए किसके नाम थे उसका? नाम हिनका सेख हमिजुद्दिन नागवडिन सेख फरीद हिन मसूद गंज ए संकर या सकर या सेख फरीद या इनका नाम है बाबा फरीद कि गतिविदियों का छेतर था हांसी एवं और जोधन कावय भक्ति के रूप में उर्दू का परयोग करने वाला पहला सासत था नाम उसका अमीर खुसरो है किसी सूफी को महबूब ए इलाही यानि अल्लाह के पिरिये कहा जाता है किसको किसी सूफी संथ ने कहा था हनीज दिली दूर असता मतलब कि दिली अभी दूर है तो यहाँ सेख निजामुदीन अल्लिया ने कहा था किसको तो मुहमद बिन तुगलक से पहले कोन राजा थे उर्दू को कहा था आगे परते हूं दक्षिनी भारत में चीश्ती सिलसिले की नियू रखने वाला कौन था सेख बुरह उर्दू दिन गड़ी पर मिराज उल असिकीन उर्दू सायरी की पहली किताब है जो किताब के सूफी रचाईता हैं कौन दिन नाम याद कीजिए सेद मुहमद गेसुद राज बंदान बंदा नवाच अकबर जी से सूभी संत का बारा आधर करता था जिसके असिरवात से साधादा सलीम यानी जहागीर का जन हुआ था वह था सेख सलीम चिस्ती दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इलतुतमिस ने किसे सेख उल इसलाम की उपाधी दी थी तो सेख बहाउद्दीन जकारिया को किसे सूफी सिल्सिले की गशिविदियों का मुख केंदर बिहार था तो बिहार में फिर दोसी था सर्फिव दीन अहमद इविन महदूम एहया मनेरी का कारिछेतर था बिहार सरीफ फार्सी में रचित मजमा उल बहरायन दो समुद्रों का संगम जिसमें सूफी मत वहिंदू मत का तुल्नात्मक वर्नन है का रचाईता तो दारा सिको है किसने संस्कृत के पंडितों की सहता से भगवत गीता एवम योग वसिष्ट का अनुआद फार्सी में किया था तो नाम है दारा सिको है किस सूफी सिलसिले के अनुआई अध्यात्मिक तत्यों के संबंध में तरह तरह के नक्से बनाते थे और उसे रंगों से भरते थे तो नाम ही है नक्सबंदी मुगल बास्ता और अंजेव को किस सूफी सिलसिले में दिलचस्पी थी और उसे अपनाया भी था तो नक्सबंदी किसे सेख और हिंद की पद भी परदान की गई थी तो उसका नम क्या है सेख सलीम चिस्ती तो उसा करते हैं कि यहाँ सूफी संसे समद ही कुछ फैक्ट आपको अच्छा लगीगा जिरूर लाइक करें सियर करें कुमेट करें और सब्सक्राइब करें